हेलो एंड नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राघव पटेल। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं कि क्या किसी प्रत्याशी को बीमारी के कारण चुनाव के अयोग्य घोषित किया जा सकता है कि नहीं। दोस्तों, भारतीय संविधान अधिनियम 1950 का जो अनुच्छेद है 14, वो भारत के सभी नागरिकों को समानता का अधिकार देता है। हर भारतीय नागरिक को मतदान करने का और इलेक्शन लड़ने का भी अधिकार देता है। किसी भी व्यक्ति को उसके राज्य के आधार पर या फिर उसकी भाषा के आधार पर या फिर उसकी जाति के आधार पर कोई भी व्यक्ति उसे चुनाव लड़ने से नहीं रोक सकता है। परंतु हम आपको बताते हैं कि एक ऐसी बीमारी जिसके कारण कैंडिडेट को ना केवल अयोग्य घोषित किया गया, बल्कि जो सुप्रीम कोर्ट था उसने इस डिसीजन को सही ठहराया।
दोस्तों।
तो मामला था धीरेन्द्र पंड्या वर्सेस उड़ीसा स्टेट। दोस्तों, इस मामले में पिटिशनर का उड़ीसा नगर निगम के पार्षद का जो इलेक्शन था वो इस आधार पर अवैध यानी इलीगल घोषित कर दिया था कि वह कोढ़ का रोगी था। यह अयोग्यता थी जो वो उड़ीसा नगर निगम अधिनियम की जो धारा थी सोलह चार और सत्रह एक के अंतर्गत विहित थी। दोस्तों, जो पिटिशनर था वो उड़ीसा इलेक्शन कमीशन के इस डिसीजन के खिलाफ में उड़ीसा हाईकोर्ट गया, वहाँ पर उसने अपील की, लेकिन उसकी अपील को खारिज कर दिया। फिर इसके बाद वह सुप्रीम कोर्ट यानी उच्चतम न्यायालय में गया, उसने वहाँ पर भी अपील फाइल की, उसकी अपील को सुप्रीम कोर्ट ने भी खारिज कर दिया। सुप्रीम कोर्ट ने यह अभी निर्धारित किया कि उड़ीसा स्टेट के अधिनियम द्वारा यदि कोई कानून है जो वो विहित किया गया है। दोस्तों, जो उड़ीसा राज्य के अधिनियम द्वारा यानी उनके एक्ट द्वारा यह विहित किया गया था कि कोई भी पागल व्यक्ति या फिर कुष्ठ रोगी या जो वर्तमान में पागल या फिर कोढ़ से पीड़ित हो गया है, उनके बीच में वर्गीकरण करना गलत नहीं है, यानी उन्हें एक ही श्रेणी में रखा गया था। अर्थात ऐसे रोगी के मिलने से अन्य व्यक्तियों को भी रोग होने का खतरा हो सकता है। अतः उच्चतम न्यायालय ने कहा कि यह भारतीय संविधान के अनुच्छेद 14 का उल्लंघन नहीं है, यानी यह आर्टिकल 14 का वायोलेशन नहीं है और यह वैध है, यह लीगल है। आशा है दोस्तों आपको यह वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो से रिलेटेड आपका कोई क्वेश्चन है तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं।